हेलो स्टूडेंट, जब टूटने लगे हौसले तो बस ये याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते। ढूंढ लेना अपनी मंजिल को अंधेरे में, क्योंकि रोशनी के जुगनू कभी मोहताज नहीं होते। है ना, बात समझ गए ना? चलिए, अगर आप थोड़े से अभाव में जी रहे हैं तो टेंशन नहीं लीजिए, मैथ हम आपको सिखाएंगे और आप बहुत कुछ कर पाएंगे लाइफ में। बस सीखने की कभी उम्मीद नहीं छोड़ना, मतलब हौसलों को बना के रखना। आज की इस क्लास में हम देखेंगे भिन्न का घटाना। पिछली क्लास में हमने देख लिया था भिन्न का जोड़ना। आज ये पार्ट नंबर आपका है कौन सा, दस। हमारा नाम है rajkumar. आप लोग पूछते हैं क्लास में तो नहीं आपको पता चल सकता है, है ना, वहाँ पे नहीं जान पाते हो, इस वजह से बता रहे हैं। चलिए साथियों, पहले हम देखेंगे जब भिन्न के हर बराबर हों तब, और फिर देखेंगे जब हर बराबर ना हो तब। जैसे आपने जोड़ने में देखा था, भिन्न के अगर हर बराबर होते हैं तो हम क्या करते हैं, बहुत आसानी के साथ जो हर होता है पहले उसे नीचे लिख देते हैं, उसके बाद अंश को आपस में जोड़ देते थे। उसी तरह से इसमें भी सेम वही है, थ्री माइनस वन करके इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे टू और नीचे सेवन, टू अपान सेवन आ गया। बात समझ गए ना? यानी कहने का ये मतलब है कि आप आसानी से इसे कर सकते हो जब हर बराबर हो। नीचे के जो गिनती है ट्वेल्व, उसे एक लाइन खींच के वैसे ट्वेल्व लिख दो, इसमें कुछ नहीं करना है। उसके बाद क्या करना है, ऊपर के जो नंबर हैं इनको आपस में सब्ट्रैक्ट कर लेना है। नाइनटीन माइनस सेवन, चूँकि माइनस का चिन्ह लगा है, इसमें से घटा लोगे तो कितना आएगा, बारह आएगा ना, और नीचे बारह पहले से लिखा था। बात समझ गए? इसे आप चाहो तो काट दो, एक आ जाएगा। तो ये होता तरीका, ठीक है। आगे बढ़ें, इसमें भी वैसे करना है, एक बड़ी सी लाइन खींच के आप नीचे सिक्सटी थ्री लिख दो। उसके बाद ये ट्वेंटी वन और सत्रह है तो ट्वेंटी वन माइनस सत्रह ऐसे लिख दोगे। इसको इसमें से घटा लो तो सत्रह में से कितना आएगा, चार बटे तिरसठ। बस ये तरीका है, इसको आप खुद से कर लेना। ये था भिन्न का घटाना, आपने देख लिया दो मिनट के अंदर। इसमें बड़ी भिन्न भी आती हैं, छोटी भी आती हैं, कई तरह की होती हैं। अगर तीन पद वाली भिन्न रहेगी तो उसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। चलिए देखते हैं आगे स्टेप। देखिए साथियों, आपके मन में आ रहा होगा कि जब भिन्न के हर बराबर हैं तब तो बता दिया घटाना, लेकिन जब बराबर नहीं हो तब नहीं बताया। जैसे अभी हमने पिछली क्लास में जोड़ना बताया था भिन्न का, आप लोगों ने देखा था ना, तो उसमें हर बराबर करके क्या करते थे, लास्ट में जोड़ देते थे। तो वैसे घटाना वाला भी कर लोगे, ठीक है, नहीं आएगा तब बताना। उसी तरह से करोगे, इसको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे मैंने जोड़ने में बताया था वैसे घटाने में भी सब होता है, सिर्फ वहाँ जोड़ दिया जाता था। जैसे ये को दोनों को जोड़ देते थे और यहाँ पे क्या करते हैं, घटा दे रहे हैं बस। अगला आता है गुणा, मल्टीपल ऑफ फ्रैक्शन। इसमें चाहे हर बराबर हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ऊपर का ऊपर गुणा करते हैं, नीचे का नीचे, अंश का अंश में, हर का हर में मल्टीपल कर देते हैं। बस यही मेथड होता है, इसमें और कुछ भी अलग से नहीं करना होता है। थ्री का फाइव में कर लो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और सेवन का सेवन में कर लो, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। ठीक, उसी तरह से अगले क्वेश्चन पे चलें, इसमें भी ऊपर का ऊपर कर लोगे, नीचे का नीचे, मतलब टू का फाइव में और थ्री का सेवन में, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और ये टू फाइव जा टेन। उसके बाद अगर अगला देखें तो अगला भी ऐसे ही कर लोगे, है ना, सेम टू सेम। जैसे देखो हाँ, कैसे ये इसमें ट्वेल्व का एट में कर लोगे, थ्री का टू में कर लोगे, है ना। बात को समझने की कोशिश करो। तो ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स और थ्री टू जा सिक्स, है ना। उसी तरह इसको भी कर लोगे, ऊपर का ऊपर गुणा नीचे का नीचे। आपको टेबल आना चाहिए, अगर आपको टेबल नहीं आता तो आप कमेंट करके बताना, हम आपको टेबल सिखा देंगे जिससे आप आसानी से सीख पाओगे, है ना। लेकिन क्लास को रेगुलर देखना, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो pvrstudy को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें। आप देख रहे हैं pvrstudy की ऑनलाइन क्लास। यही नाम लिख करके आप गूगल प्ले स्टोर पर अगर सर्च करोगे pvrstudy तो आपको हमारा ऐप मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड कर लोगे तो ऐप में आपको एक साथ क्लास मिल जाएंगी, एक सिस्टम से मिल जाएंगी अच्छी तरीके से। देखो जोड़ घटाना की तरह भाग भी होता है, इसमें थोड़ा सा अंतर होता है। भाग का चिन्ह ऐसे होता है, एक बिंदी ऊपर एक बिंदी नीचे, बीच में एक लाइन होती है, ये भाग का चिन्ह कहलाता है। इसमें भी मैंने भाग का ही चिन्ह लगाया है। साथियों इसमें क्या करते हैं, भाग वाले में बहुत आसान होता है, इसके लिए आपको गुणा आना चाहिए बस। इसमें हम पहली फ्रैक्शन को लिख लेते हैं, फोर अपान सेवन है फर्स्ट फ्रैक्शन, उसको ऐसे लिख लिए। उसके बाद ये डिवाइड का साइन हटा करके मल्टीपल लगा देते हैं, और जो फाइव अपान नाइन है ना, इसको पलट देंगे तो ये कितना हो जाएगा, नाइन अपान फाइव, मतलब ऊपर का नीचे नीचे का ऊपर हो जाएगा। बस यही करते हैं और कुछ नहीं करते हैं। इसको आप ऊपर ऊपर मल्टीपल कर लो, नीचे नीचे कर लो, तो फोर नाइन जा, देखो नौ चौक छत्तीस, थर्टी सिक्स, और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, बस यही होता है। ऐसे इसमें भी कर दोगे, पहला फ्रैक्शन लिख लोगे एट अपान फोर, फिर यहाँ पर क्या करोगे, ये डिवीजन का जो भी भाग का चिन्ह था हटा के गुणा लगाओगे और ये पलट जाएगा। सिक्सटीन ऊपर था तो नीचे आ जाएगा, टू नीचे था तो ऊपर चला जाएगा, तो टू अपान सिक्सटीन ऐसे हो जाएगा। इसके बाद इसको क्या करेंगे, इसको भी ऊपर नीचे मल्टीपल कर लेंगे, एट टू जा सिक्सटीन है ना, और ये सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। अभी हम आपको सिंप्लीफाई करना नहीं बता रहे हैं, चूँकि ये स्टेप आपको समझना है। सिंप्लीफाई करने में क्या होता है, इसको सरलीकरण कर देते हैं। इसी सवाल को एक थोड़ा और मेथड से बता देते हैं नीचे, आ, मतलब थोड़ा डीपली बता देते हैं, मेथड नहीं, चूँकि करना तो ऐसे ही चाहिए, थोड़ा इजी हो जाता है। जैसे एट अपान ये फोर है और ये डिवाइड बाई सिक्सटीन अपान टू है। इसमें सबसे पहले ये देखते हैं जो ऊपर नीचे से कट पिट रहा काट पीट लो, तो चार से ये कट जाएगा ना, तो चार दूना आठ और चार एक कम चार, भाग का चिन्ह वैसे रहेगा, ये दो से कट जाएगा, दो अठे सोलह, यानी ऊपर आठ नीचे एक, ये देखो और आसान हो गया, इसमें भी वैसे ही करेंगे, ये दो बटा एक जो है इसको ऐसे लिख लेंगे, गुणा का चिन्ह लगा के इसको पलट देंगे, वन अपान एट कर देंगे, ठीक ना, समझ रहे हो कि नहीं। इसमें भी क्या करेंगे, ऊपर नीचे का गुणा कर लो, गुणा करने से ज़्यादा आसान है। इसको अभी भी देखो, आ, मैं आपको कितना बताऊं, ऊपर नीचे तो नहीं कटेगा टू से वन या फिर एट वन, ये नहीं कटेगा, लेकिन इसमें आप ऐसे भी काट सकते हो, कोई भी हर से कोई भी अंश काट सकते हो, कोई भी अंश से कोई हर काट सकते हो। मतलब ये अंश है, ये हर है, ये भी हर है, और ये क्या है, अंश है। मतलब दो अंश हैं, एक अंश ये है, एक अंश ये है, ये हर है, ये हर है। किसी भी अंश से कोई भी हर काट सकते हो, लेकिन अंश से अंश नहीं कटता है, ठीक है। तो आप एक काम कर सकते हो, वो क्या, आप इससे भी ये फोर काट सकते हो, तो ये one upon one into one upon four आ जाएगा। ये आपको थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा, इसलिए मैं ये नहीं बता रहा था। अब ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का कर लो, वन अपान फोर इसका फाइनल में आंसर आएगा। आप लोगों के मन में होगा उसमें तो कुछ और आया था, इसमें का है वन अपान फोर आ रहा है, नहीं आप गलत हैं, उतना ही उसमें भी आया था। देखो कैसे, देखो यार जब ये फाइनल में हल किए थे ना आप, तो जो आया था इसको मैं काटा नहीं था, सोलह एकम सोलह, सोलह चौका चौंसठ होता है। रियल आंसर यही है, यही लिखा जाएगा फाइनल में अगर कहीं क्वेश्चन करोगे तो, चूँकि लास्ट तक उसको सरल किया जाता है जब तक वो हो सकता है। इसको मैंने सरल नहीं किया था चूँकि हम आपको basic कॉन्सेप्ट सिखा रहे थे, बात समझ गए ना। तो ये था आपका भाग वाला कॉन्सेप्ट। देखो अभ्यास बहुत ज़रूरी होता है, आपने जो भी सीखा है, ये पहला क्वेश्चन, दूसरा, तीसरा, चौथा, आप देख रहे हो, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, ये क्वेश्चन आप घर से करोगे, ठीक है। ये होमवर्क है, आप इन्हें घर से ज़रूर करना। नौ क्वेश्चन दिख रहा है ना, ये नाइन क्वेश्चन आप घर से हल करना। अगर करोगे तो बहुत बेहतर होगा, नहीं करोगे तो यार फिर मज़ा नहीं आने वाली, ठीक है। अगर कॉन्सेप्ट सीखना है तो आपको घर से वर्क करना होगा। इन्हें नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, इनको सॉल्व करके इसी वीडियो में आकर के कमेंट करना। और हाँ, अगर आप लाइव देखते हो नौ बजे हर दिन रात में, इस समय चल रहा है प्रेजेंट टाइम में, कोई भी समय चेंज होता है तो आपको सूचित किया जाएगा। आप इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके रखिए। आपको हम फ़ोन नंबर भी दिखाते हैं समय समय पर, आप समय की जानकारी ले सकते हैं, चूँकि टाइम अपडेट होता रहता है। देखो अगर आप पिछली क्लास देखे हो तो आपने सीखा होगा ऑड एंड इवन नंबर, सम और विषम संख्याएं। देखो पहला, दूसरा, तीसरा तीन क्वेश्चन है, इसमें सम संख्याएं भी हैं, विषम संख्याएं भी हैं। आप हमें सम और विषम संख्या इसमें से अलग अलग करके दिखाना ढूंढ के, ठीक है। ये प्रैक्टिस क्वेश्चन है, सम और विषम संख्या इसमें से अलग अलग करना है आपको, और ज़रूर कर लोगे, हमें पूरी उम्मीद है। अगर नहीं करोगे तो भाई मज़ा नहीं आने वाला है, क्योंकि हमारे अकेले से कोशिश करने से कुछ नहीं होने वाला है जब तक आप खुद से भी कोई कोशिश नहीं करोगे। ये चार क्वेश्चन आपके लिए हैं, सम और विषम संख्या इसमें आपको निकाल के अलग अलग बताना है, नोट करो फटाफट। तो साथियों ये दो पद वाली भिन्नों का आपने सारा सिस्टम समझ लिया, जोड़ घटाना गुणा भाग। इसके बाद हम आपको अगली क्लास में सिखाएंगे तीन पदों वाली भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा और भाग। और ये सारा मैटर आप डिटेल में पा सकते हो। दस मिनट की क्लास की बजाय आप दस घंटे की क्लास भी पा सकते हो, दो घंटे चार घंटे बड़ी क्लास आप देख सकते हो, मैराथन क्लास। इसके लिए आपको हमारी प्रीमियम क्लास को ज्वाइन करना होगा। प्रीमियम क्लास में आपको इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना होगा। दोनों नंबर पे, दोनों व्हाट्सअप नंबर हैं, सेवन एट है ये। इस पर आप ज्वाइन प्रीमियम लिख करके भेजेंगे, आपको 549 का शुल्क पे करना होगा और इस समय आपको ऑफर के तहत 180 डे का टाइम मिल रहा है। पहले आपको ये 3 से 90 दिन के अंदर ख़त्म किया जाता था, आपको 3 से 90 दिन के अंदर कोर्स खत्म हो जाएगा, लेकिन आपको 180 दिन की वैलिडिटी मिलेगी, आप कंप्लीट क्लास देख पाएंगे। इसके अलावा आप हमारी क्लासों को एक साथ में और एक सिस्टम से देखने के लिए PVRstudy ऐप आज ही डाउनलोड करें, प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। PVRstudy ऐप में आप ये क्लासें फ्री में भी और इकट्ठा भी देख पाएंगे, तो आज ही डाउनलोड करें PVRstudy ऐप। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। आपसे निवेदन होगा इस तरह की क्लास के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन ऑन करें। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो PVRstudy के ऑफिशियल फेसबुक पेज को लाइक करें और दोस्तों में खूब शेयर करें यार, तभी ये क्लास चलने वाली है। अगर आप शेयर नहीं करोगे तो फिर मुश्किल होगी। बाकी ऐसे आप हम आपको यूट्यूब पे क्लास देते रहेंगे, इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई टेंशन नहीं लेना है। आप सब्सक्राइब करके बने रहिए और आप पढ़ते रहिए।